हेलो एस्पिरेंट्स, स्वागत है आप सभी एस्पिरेंट्स का इस Iconic Students पे। साथियों कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात साथियों कि अभी हम लोग घटना चक्र 2023 का अध्ययन कर रहे हैं, जिसमें बहुत ही अच्छे ढंग से सारे विषयों का तथ्यों के साथ हम लोग अध्ययन कर रहे हैं। साथियों इसमें आपको बहुत ही अच्छी अच्छे ढंग से, और सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे कि साथियों यहाँ पे अगर आप bpsc का तैयारी कर रहे हैं, बिहार दरोगा, कांस्टेबल या फिर बिहार से जुड़े कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये bpsc के द्वारा जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं अब तक उन्नीस सौ बिरानवे से 2022 तक जितने प्रश्न पूछे गए हैं, सारे प्रश्नों का यहाँ संग्रह है साथियों, और तथ्यों के साथ यहाँ पे बताया गया है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट यह क्लास है। और आपसे एक रिक्वेस्ट यह है कि क्लास को आप लोग पूरा ज़रूर देखा करें, ठीक है। 2 मिनट, 3 मिनट, 4 मिनट देखने से कोई भी चीज़ समझ में नहीं आता है, जब तक आप अंत तक ना देखेंगे उसका निष्कर्ष नहीं निकलेगा, ठीक है। तो आप लोग क्लास को पूरा ज़रूर देखा करें, यही मेरा रिक्वेस्ट है आप सभी से। चैनल को सब्सक्राइब करें या ना करें वो आप देखने के बाद डिसाइड करें, लेकिन क्लास को ज़रूर पूरा देखा करें जब आप कुछ सीखने आए हैं तो, ठीक है। तो साथियों इसमें हम लोग भारतीय इतिहास और सामान्य भूगोल, सामान्य विज्ञान, ये सभी चीज़ हम लोग लगभग अभी तक कवर कर चुके हैं। अभी हम लोग साथियों आपका भारतीय राज्य व्यवस्था का हम लोग अध्ययन कर रहे हैं, जिसमें क्लास 1 अभी आपका हो चुका है, कुछ क्वेश्चन बचे हुए थे तो साथियों आज हम लोग उसका कवर अप करेंगे, ठीक है। और इसका पीडीएफ आप लोग Telegram channel से ले सकते हैं, तो साथियों वहां पे आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। इस Iconic Students का Telegram channel लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां जरूर आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। तो साथियों हम लोग कल के क्लास में क्वेश्चन नंबर 50 तक हम लोग अध्ययन किए थे, ठीक है। 51 नंबर से आज हम लोग अध्ययन करेंगे साथियों, तो ध्यान दीजिएगा। यहाँ सबसे पहला प्रश्न आपका कह रहा है कि सीमा सुरक्षा बल की स्थापना कब की गई थी। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और याद रखेंगे इसका सही आंसर आपका 1970 हो जाएगा, ठीक है। चलिए तथ्यों के बारे में अगर बात किया जाए तो थोड़ा सा यहाँ ध्यान दीजिएगा कि जो सीमा सुरक्षा बल है बीएसएफ जिसे कहा जाता है, इसका गठन 1 दिसंबर 1965 को किया गया था, जो भारत तथा पड़ोसी देशों की क्या करते हैं तो सीमाओं पर तैनात किए जाते हैं। और इसका मुख्यालय कहाँ है तो याद रखेंगे यह आपका नई दिल्ली में है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग चीज़ों को याद रखेंगे। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपका, भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट है, अंगीकृत किया गया था तो किया गया था कब, तो याद रखेंगे आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किया गया था, ठीक है। अंगीकृत किया गया था, याद रखेंगे शब्दों को। चलिए ध्यान दीजिएगा यहाँ पे आप इसके बारे में थोड़ा सा जान लीजिएगा।
तो यहाँ है कि भारतीय संविधान की जो उद्देशिका है, जिसे हम प्रस्तावना भी कहते हैं, इसमें उल्लेख किया गया है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत के लोगों ने संविधान को क्या किया था, तो अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मनिर्मित किया था। ठीक है, तो इस बात को याद रखेंगे। और संविधान को अपनाने एवं उसके पूर्ण होने, पारित होने तथा उसको अंतिम रूप देने का तारीख जो है वह आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही माना जाता है। ठीक है, तो इसे याद रखेंगे। इसी दिन नागरिकता अतः कालीन संसद और अस्थायी और संक्रमण कालीन उपबंध लागू किए गए थे। और यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट बात ध्यान दीजिएगा कि संविधान के शेष उपबंध जो हैं बचे हुए थे वह 26 जनवरी 1950 को क्या हुआ था, प्रभावित रूप से पारित किया गया था। अतः संविधान के पूर्ण रूप से लागू होने का जो तिथि है वह पूर्ण रूप से क्रियान्वित होने की तिथि कौन सा है, तो याद रखेंगे, आपसे पूछा जाए तो 26 जनवरी 1950 को ग्रहण किया गया था। अंगी अंगीकृत अगर पूछा जाए आपसे तो याद रखेंगे 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था, लेकिन अंगीकृत कब किया गया था, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। ठीक है, तो थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंसेस है तो आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान दिवस मनाया जाता है। साथियों, भारतीय संविधान दिवस कब मनाया जाता है? क्या वह 26 अक्टूबर हो जाएगा, 26 नवंबर हो जाएगा, या फिर आपका 26 जनवरी या फिर 15 अगस्त हो जाएगा? तो ध्यान दीजिएगा, भारतीय संविधान दिवस 26 नवंबर को मनाया जाता है, याद रखिएगा, क्योंकि इसी दिन क्या हुआ था, तो भारतीय संविधान को भारतीय उद्देशिका जो हमारे भारतीय संविधान में है इसे अंगीकृत किया गया था, ना कि अपनाया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान को अपनाया गया था, तो यहाँ याद रखिएगा भारतीय संविधान को जो अपनाया गया था वह किसके द्वारा, तो संविधान सभा के द्वारा अपनाया गया था। कब अपनाया गया था, तो याद रखिएगा यह बात कि संविधान सभा के ग्यारहवें अधिवेशन, जो ग्यारहवां उसका बैठक हुआ था साथियों, उस बैठक में क्या किया गया था, तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान और संविधान सभा द्वारा क्या किया गया था, तो अपनाया गया था। ठीक है, तो इस तरह से चीज़ों को समझते चलेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे किसी भी प्रकार से प्रश्न पूछे तो आप इस तरह से अपने मन में बैठाए रहेंगे तो सारा चीज़ कर लेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है। तो ध्यान दीजिएगा, क्रम को हम लोग थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। सबसे पहला कह रहा है ऑप्शन ए, गणतंत्र, जनवादी, धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी, सार्वभौम, सत्ता संपन्न, यह पहला है। बी नंबर कह रहा है सार्वभौम, सत्ता संपन्न, समाजवादी, जनवादी और धर्मनिरपेक्ष गणतंत्र। सी नंबर कह रहा है सार्वभौम, सत्ता संपन्न, जनवादी, धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी, गणतंत्र।
और चार नंबर डी नंबर कह रहा है साथियों, सार्वभौम सत्ता संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष जनवादी गणतंत्र। तो ध्यान दीजिएगा इसका सही आंसर आपके समक्ष क्या है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो जाएगा साथियों, सही हो जाएगा। ठीक है, जानते हैं इसके बारे में कि यह सही किस प्रकार से है, थोड़ा सा यहाँ डिटेल ध्यान दीजिएगा। देखिए, प्रश्न में दिए गए शब्द भारतीय संविधान की प्रस्तावना में वर्णित किया गया है, याद रखिएगा यह बात। ठीक है, और यह भारतीय राज्य व्यवस्था के स्वरूप का वर्णन करता है। इनमें समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्द मूल संविधान में नहीं है, यह बात याद रखिएगा। इसे कब लागू किया गया था, तो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा इसे जोड़ा गया था और जोड़े जाने के पश्चात संविधान में इन शब्दों का क्या हुआ, तो निर्धारित क्रम में आप याद रखेंगे सार्वभौम सत्ता संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष या फिर धर्मनिरपेक्ष एक ही होता है इन दोनों का शब्द। ठीक है, तो याद रखिएगा यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात यह भी याद रखिएगा कि हमारे जो भारतीय संविधान की उद्देशिका है इसमें धर्मनिरपेक्ष की बात नहीं की गई है, ठीक है, पंथ निरपेक्ष की बात की गई है। तो इस बात को आप लोग यहाँ पे याद रखेंगे, ऐसा प्रश्न भी आपसे पूछा जा सकता है। उसके बाद कह रहा है जनवादी गणतंत्र, ये सभी क्या है साथियों, तो ध्यान रखने योग्य तथ्य हैं जो कि संविधान में उल्लेखित शब्द हैं और संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य, ये सभी जो है यह इम्पोर्टेंट है आपके लिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपका कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है। तो यहाँ पे यह बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इसका सही आंसर क्या होगा, तो याद रखेंगे ऑप्शन नंबर सी कह रहा है एक सार्वभौम समाजवादी धर्मनिरपेक्ष और प्रजातांत्रिक गणतंत्र जो हो जाएगा साथियों, इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आप, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, कहता है भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है किससे, तो हम भारत के लोग। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट यह शब्द है, तो याद रखिएगा। और यह हर भारतीयों को याद रखना चाहिए कि जो हमारे भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है, इस प्रस्तावना में सबसे पहले अगर आपसे पूछा जाए किस शब्दों से, किस वाक्य से स्टार्टिंग होता है, तो यही वाक्य है साथियों, याद रखेंगे, हम भारत के लोग। ठीक है, इस शब्द से क्या होता है, तो प्रारंभ होता है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे कि भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है इसमें हम भारत के लोग शब्दों की शुरू होती है। अंततः भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है और इसका अर्थ है जनता सर्वशक्तिमान है और किसी ब्रह्म शक्ति का अधीन नहीं है। ठीक है, इसका अर्थ आपसे पूछा जाए तो याद रखेंगे इसका अर्थ यह होता है। अर्थात साथियों यह हम आपको बताना चाहेंगे कि जो भारतीय संविधान का जो लिखा गया है, जो भारतीय संविधान का कहीं ना कहीं प्रारंभ हुआ था, लिखा गया था, तो इस संविधान में सबसे पहले इस उद्देशिका में हम भारत के लोग की बात आती है। अर्थात जो संविधान का जो कहीं ना कहीं लिखा गया था, यह किसके द्वारा लिखा गया है, तो सभी भारतीयों के द्वारा, हम सभी भारतीयों के द्वारा लिखा गया था। इसलिए सबसे पहले हम हम भारत के लोग सबसे इसे उल्लेखित किया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बात किया जाए। क्वेश्चन नेक्स्ट है आपका कि भारत में प्रजातंत्र इस तथ्य पर आधारित है कि क्या, तो याद रखेंगे आपका जनता को सरकारों को चुनने तथा बदलने का अधिकार प्राप्त है। ठीक है, यही तो मेन क्या होता है, प्रजातंत्र होता है। ठीक है, यही प्रजातंत्र होता है, यही लोकतंत्र होता है, तो याद रखेंगे आप। ठीक है, जनता को सरकार को चुनने का अधिकार होता है और बदलने का अधिकार होता है, इसी को हम लोग प्रजातंत्र या फिर लोकतंत्र कहते हैं। ध्यान देंगे कि प्रजातंत्र का आशय है जनता का, ठीक है, जनता के लिए जनता की सरकार। एक इंपॉर्टेंट बात हम आपको यहाँ बताना चाहेंगे कि साथियों, यह जनता के लिए जनता का या फिर जनता का सरकार जो है, यह कथन किनका है, आप लोग को कमेंट में यह बात बताना है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, लोगों को सरकार चुनने और बदलने का जो अधिकार है वह भारत में भी प्रजातंत्र का ही एक आशय है। ठीक है, अगर प्रजातंत्र नहीं होगा तो प्रजा का तंत्र का मतलब होता है राज। ठीक है, तो प्रजा का राज किस प्रकार से है, जब वह सत्ता को बदल सकती है, अपने मन से अपने पसंद के लोगों को सत्ता में बैठा सकती है, अपने राज्य को विस्तार करने के लिए, अपने राज्य का विकास करने के लिए एक योग्य व्यक्ति का चयन कर सकती है, उसे ही हम प्रजातंत्र लोकतंत्र कहते हैं। ध्यान देंगे कि भारतीय संविधान की जो प्रकृति है वह क्या है, तो याद रखिएगा इसकी जो प्रकृति है यह क्या है, तो संघीय है किंतु भावना में एकात्मक है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथियों, आपसे पूछा जाए कि भारतीय संविधान की जो प्रकृति है किस प्रकार से, तो याद रखेंगे ये संघीय सरकार है। अपना भारत में जो है वो संघीय व्यवस्था है, ये इस बात को याद रखेंगे। और यहाँ पे क्या है, तो एकात्मक भी है। ठीक है, द्विआत्मक नहीं है, एकात्मक है। अब यहाँ पे थोड़ा हम आपको समझाना चाहेंगे, ध्यान दीजिएगा कि संविधानवेत्ताओं ने जो संविधान को लिखा, लिखे थे संविधान को, उन संविधानवेत्ताओं ने क्या क्या था, तो संविधान को मुख्यतः दो वर्गों में विभाजित किया था, एक संघात्मक और एक एकात्मक। ध्यान दीजिएगा, एकात्मक संविधान जो है वह संविधान है जिसके अंतर्गत सारी शक्तियां एक ही सरकार के पास होती है। ठीक है, एक ही सरकार के पास निहित होती है। जैसे आप एग्जाम्पल में अगर ले लो तो आप अमेरिका ले सकते हैं, ठीक है, आप और भी अन्य बहुत सारे ऐसे देश हैं।
ठीक है। और आगे बात की जाए तो केंद्रीय सरकार होती है, इसमें प्रांतों को केंद्रीय सरकार के अधीन रहना पड़ता है और इसके विपरीत संघात्मक संविधान वह संविधान है जिसमें शक्ति का केंद्र क्या होता है, तो केंद्र व राज्य के पास विभाजन होता है, ठीक है। दोनों सरकार अपने अपने क्षेत्र में स्वतंत्र रूप से कार्य करते हैं और भारतीय संविधान की जो प्रकृति है साथियों याद रखेंगे, इसके बारे में विद-, विधिवेताओं में काफ़ी मतभेद भी रहा था। जब संविधान लिखा जा रहा था तो विधिवेताओं में जो विधि को बना रहे थे उन सभी में काफ़ी मतभेद भी था इस मुद्दे को लेकर। और संविधान निर्माताओं के अनुसार भारतीय संविधान की एक संघात्मक संविधान होना चाहिए, किंतु साथियों प्रोफेसर जेनिंग्स को भारतीय संविधान को सं-, संघात्मक मानने में अपी आप क्या थी, तो आपत्ति थी। इनको थोड़ा सा कठिनाई था कि भारत में क्या हो, संघात्मक सरकार ना हो। यह इस कहीं ना कहीं इस पक्ष के व्यक्ति थे। तो इस बात को थोड़ा सा याद रखिएगा। उम्मीद कर रहे हैं कि आप लोगों को हम समझा पा रहे होंगे। अब यहाँ थोड़ा सा और है साथियों, नेक्स्ट है प्रोफेसर वियर। इन्होंने क्या किया था, तो इसने अर्ध संघीय संविधान अथवा एक एकात्मक संविधान जिसमें संघात्मक तत्व सहायक रूप से कहाँ होंगे, तो यह कहा गया था बात, ठीक है। और जेनसिंह के अनुसार यह बात कहा गया था साथियों कि भारतीय संविधान में केंद्रीयकरण की सशक्त प्रवृत्ति है, अतः उपयुक्त विशेषण में से हम कह सकते हैं कि भारतीय संविधान न तो विश्व युद्ध सं-, संघात्मक है और न ही विश्व युद्ध एकात्मक, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे और यह जो यह सारा के सारा तथ्य जो है यह आपको मेंस में काम आ सकता है, ठीक है। पीटी में कम लेकिन मेंस में यह जो तथ्य है आपको बहुत ही काम आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपका, भारतीय संविधान की 10वीं अनुसूची का संबंध है किससे है, तो याद रखेंगे इसका संबंध आपका दल बदल विरोधी कानून से है, ठीक है। दल बदल विरोधी कानून आप सबको पता होगा साथियों, ठीक है। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, भारतीय संविधान की 10वीं अनुसूची जो है उसमें किस बात का उल्लेख है, किस संबंध में बात की गई है, तो दल बदल विरोधी कानून की बात की गई है। और इसमें साथियों बानवा संविधान संशोधन अधिनियम 1985 में यह जोड़ा गया था, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आपसे पूछा जाए तो इस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भूमि सुधार डैश के विषयों के अंतर्गत है। याद रखेंगे भूमि सुधार डैश के विषयों के अंतर्गत क्या होगा, तो आपका राज्य सूची होगा, ठीक है। राज्य सूची का ही क्षेत्र में क्या आता है, तो भूमि सुधार का कार्य आता है, ठीक है। इस बात को आप लोग याद रखेंगे। चलिए आगे बात की जाए तो कहता है भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती, भारतीय नागरिकता प्राप्त नहीं की जा सकती कब, जब साथियों भारतीय बैंक में धन जमा करके। याद रखेंगे यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात है आपका।
ठीक है, चलिए जान लेते हैं थोड़ा सा इसके डिटेल के बारे में साथियों। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, आप लोग सब कुछ समझ जाइएगा, पेशेंस बनाए रखिए। भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 जो था साथियों, यह क्या हुआ था तो भारतीय संविधान भारतीय नागरिक निम्नलिखित तरीके से द्वारा प्राप्त किए गए थे, जिसमें जन्म का अधिकार होता है साथियों, जन्म द्वारा भारत के नागरिक कहलाएंगे, देशीकरण द्वारा भारत के नागरिक कहलाएंगे, किसी भूभाग के सम्मिलन द्वारा भारत के नागरिक बन सकते हैं, और रजिस्ट्री द्वारा। अगर आपका भारत के क्षेत्र में भूखंड है और आप राज्य सरकार के जो डाटा है साथियों उसमें आपका रजिस्ट्री हो गया है उस भूभाग का, तो अर्थात साथियों क्या है आप तो भारत के नागरिक हैं। ठीक है, यहाँ पे यह भी याद रखिएगा कि भारतीय बैंक में जो धन जमा करना एक वाणिज्यिकरण व्यवहार है, यह क्या साथियों तो नागरिक प्राप्त करने का एक तरीका नहीं है। ठीक है, तो इस तरह से चीज़ों को याद रखेंगे। ठीक है, चलिए बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन कि नागरिकता संशोधन कानून कब पारित हुआ था। क्या वह आपका 11 दिसंबर 2008 को होगा, 11 दिसंबर 2019 को होगा, या फिर यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिएगा क्या 11 अक्टूबर 2019 को होगा या फिर 11 अक्टूबर 2020 को होगा। तो साथियों आप सभी को याद होगा कि 11 दिसंबर 2019 को क्या हुआ था तो नागरिकता अधिनियम आया था, जिसे एनआरसी का ये सब हम लोग कहते थे। उस समय काफ़ी ज़्यादा इसका विरोध भी हुआ था, उस समय आप लोग देखे होंगे काफ़ी ज़्यादा चर्चा में था इस समय का, 2019 की बात थी तब। तो ध्यान दीजिएगा कि साथियों नागरिकता संशोधन विधेयक जो था वह 2019 में लोकसभा में क्या हुआ था साथियों, तो 9 दिसंबर उन्नीस सौ 2019 को प्रस्तुत किया गया था और उसी तिथि को साथियों लोकसभा से पारित भी किया गया था। यहाँ पे इंपॉर्टेंट यह बात है कि 11 दिसंबर 2019 को यह राज्यसभा द्वारा पारित किया गया था, जबकि राष्ट्रपति ने इस विधेयक को 12 दिसंबर 2019 को क्या की थी तो मज, मज मंजूरी प्रदान की थी और यह विधेयक साथियों अधिनियम बदल गया था। आप सबको पता होगा, जब संसद आप लोग पढ़े होंगे या फिर आगे पढ़ेंगे तो आपको पता होगा कि कोई भी विधेयक जब कानून कब बनता है, अधिनियम कब बनता है, जब उसे क्या होता है साथियों तो राष्ट्रपति के द्वारा उसे मंजूरी प्रदान की जाती है, तब वह क्या बन जाता है, अधिनियम बन जाता है वह विधेयक। ठीक है, तो याद रखेंगे 10 जनवरी 2020 को नागरिक संशोधन अधिनियम 2019 जो था साथियों यह क्या हुआ था, लागू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विधि का नियम या कानून का अधिराज्य का मतलब क्या है। साथियों इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक न्याय तंत्र क्या होता है तो विधि का कानून होता है, याद रखेंगे। ठीक है, यहाँ पे बात की जाए तो कहता है विधि का नियम या कानून का अधिराज्य का तात्पर्य है सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक न्याय तंत्र। विधि का नियम का सामान्य अर्थ यह है साथियों कि देश के कानून के समक्ष सभी नागरिक समान हैं तथा कोई भी व्यक्ति कानून से ऊपर नहीं हो सकता। मानकर चलिए अगर आपने किसी भी प्रकार का क्राइम किया है तो उस क्राइम के बदले, उस क्राइम के लिए भारतीय संविधान में सीआरपीसी में जो धारा होंगी, जो एक्ट होगा साथियों, वही आपके पे भी लगाया जाएगा। और अगर प्रधानमंत्री भी वो गलती करते हैं तो उन पे भी वही एक्ट लगाया जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से चीज़ों को याद रखेंगे। साथ ही कानून किसी व्यक्ति के साथ धर्म, जाति या फिर लिंग के आधार पर भेदभाव भी नहीं कर सकता। और भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों के तहत अनुच्छेद 14 में साथियों क्या है, तो विधि के समक्ष समता, विधियों के समान संरक्षण का अधिकार प्रदान किया गया है। ठीक है, तो इस बात को आप लोग थोड़ा सा याद रखिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ आज बताया जा रहा है, तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग चीज़ को याद रखेंगे। टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, आप सभी को वहाँ पे पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकार को लागू करने की शक्ति दी गई है? तो याद रखेंगे ये सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय को है। ठीक है, आप पढ़ेंगे जब साथियों भारतीय संविधान संशोधन को, तो वहाँ पे आप इस चीज़ को देखेंगे कि 1973 में एक साथियों विवाद होता है। वह विवाद था आपका, शायद मुझे याद अभी थोड़ा सा नहीं आ रहा, वह विवाद था आपका याद मुझे नहीं आ रहा, अगर याद आएगा तो हम कमेंट में आपको बता देंगे। उसी विवाद के समय में साथियों बेसिक स्ट्रक्चर दिया गया था, ठीक है, और उसी समय क्या क्या गया था, तो सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय ने यह बात कही थी कि कि संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति जो है यह उच्च न्यायालय को होगा और सर्वोच्च न्यायालय को होगा। चलिए नेक्स्ट अगर बात की जाए तो यहाँ थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, मूल अधिकार को प्रवृत्ति करने की शक्ति जो है वह उच्च न्यायालय को अनुच्छेद क्या है साथियों, तो 32 के तहत है, और ठीक है, और उच्चतम न्यायालय को 32 के तहत है, उच्च न्यायालय को 226 के तहत है। ठीक है, न्यायालय साथियों उपयुक्त न्यायालय अपनी इस शक्ति के प्रयोग में पांच प्रकार की क्या करती है, तो रिट जारी करते हैं। कौन कौन रिट है, तो रिट को भी याद रखेंगे, परमादेश, बंदी प्रत्यक्षकरण, अधिकार पृष्ठता और साथियों उत्प्रेषण, उत्प्रेषण और प्रतिषेध। यह जो पांच प्रकार के रिट हैं इसमें साथियों भारत के प्रत्येक नागरिकों को मौलिक अधिकार की सुरक्षा दी जाती है। अगर आपके साथ मौलिक अधिकार का हनन होता है तो साथियों आप याद रखेंगे, आप उच्चतम न्यायालय में अगर अपील कर रहे हैं तो आर्टिकल 32 का यूज करेंगे, अगर उच्च न्यायालय में अपील कर रहे हैं तो आर्टिकल 226 का उपयोग करेंगे। ठीक है, चलिए बात की जाए आगे।
तो है आगे साथियों कि भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? तो याद रखेंगे यह जो आपका हो जाएगा साथियों, यह सही आंसर आपका अनुच्छेद 12 से 35 होगा। आपको पता होगा कि अनुच्छेद 12 से 35 जो है वह क्या है साथियों, तो हम सभी के लिए मौलिक अधिकारों की बात की जाती है। ध्यान दीजिएगा, भारतीय संविधान के भाग तीन में क्या है, तो अनुच्छेद 12 से 35 मौलिक अधिकार का वर्णन है और वर्तमान में कुल मौलिक छह मौलिक अधिकार हैं साथियों, याद रखेंगे। ठीक है, पहले सात था लेकिन संपत्ति का जो अधिकार है साथियों इसको हटा दिया गया था, याद रखिएगा इस बात को भी आप लोग। चलिए बात कीजिए आगे, तो कह रहा है भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? बहुत इंपॉर्टेंट है, तो याद रखेंगे अनुच्छेद जो 19 है यह क्या है साथियों, तो प्रेस की स्वतंत्रता से क्या है, जुड़ा हुआ है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 और 22 साथियों यह क्या है, तो स्वतंत्रता के अधिकारों का उल्लेख किया गया है, जिसमें यह भी याद रखेगा कि अनुच्छेद 19 एक क जो है वह क्या है साथियों, तो वाक्य और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता देता है, मतलब बोलने की स्वतंत्रता हमें प्रदान कराता है साथियों अनुच्छेद 19 एक का क, याद रखेंगे, जिसमें प्रेस की स्वतंत्रता भी निहित है। तभी आप लोग देखते होंगे कि प्रेस को स्वतंत्र रूप से कुछ भी प्रेस पूछ सकती है, किसी भी सरकार के प्रति, किसी भी सरकार के विरुद्ध क्या करती है, वह कोई भी प्रश्न खड़ा कर सकती है। निम्नलिखित में से कौन सा मूलभूत अधिकार नहीं है? ध्यान देंगे, मूलभूत अधिकार की बात की जा रही है तो संपत्ति का जो अधिकार है अभी जस्ट हम आपको बताएँ, यह मूलभूत अधिकार नहीं है। इसे साथियों संपत्ति का जो मूल अधिकार के अंतर्गत आता था, इसे चौवालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत क्या किया, तो मूल अधिकार से हटाकर अनुच्छेद 300 क में शामिल करके इसे क्या किया, तो केवल विधायी या कानून अधिकार बना दिया गया है। ठीक है, तो इस तरह से चीज़ को याद रखेंगे। कहता है नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित संवैधानिक उपचारों में से किसे पोस्टमार्टम भी कहा जाता है? ध्यान देंगे, पोस्टमार्टम की जो बात की जा रही है यह आपका अधिकार परीक्षा में की जा रही है। ठीक है, अधिकार परीक्षा क्या है थोड़ा यहाँ पे ध्यान देंगे, सब कुछ समझ जाएंगे। ठीक है, अभी हम आपको रेट बताए थे पांच प्रकार का, इसी में अधिकार परीक्षा है। ठीक है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान उपचार का संविधान अधिकार जो था वह आर्टिकल 32 में दिया था। अभी हम लोग आर्टिकल 32 समझे हैं, जिसमें उन्होंने बोले, उन्होंने बताया था। और साथियों संविधान की जो आत्मा और हृदय है यह भी इनके द्वारा कहा गया था। साथियों भीमराव अंबेडकर जी के द्वारा क्या कहा गया था, तो अनुच्छेद 32 को संविधान की आत्मा और हृदय कहा गया था। तो यह आपसे पूछा जाए तो यहाँ पे भी आपका एक ऑब्जेक्टिव तैयार होता है।
संवैधानिक उपचार में अधिकार परीक्षा जो है यह क्या है साथियों, तो वह संविधान उपचारों का पोस्टमार्टम करता है। यह एक कार्यवाही है जिसके अंतर्गत, जिसके द्वारा न्यायालय लोक पद पर किसी व्यक्ति के दावे की क्या कर सकती है, तो वैधता से जांच कराता है। और इसके अतिरिक्त उत्प्रेषण को भी पोस्टमार्टम रीड ही कहा जाता है, क्योंकि इसमें भी निर्णय की न्यायिक परिकार्यवाहियों की जांच की जाती है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि पोस्टमार्टम की एक कार्यवाही जो है यह जिसमें मृत्यु की व्यक्ति के मृत्यु व्यक्ति के मरने के दावे की वैधता की जाती है। अतः विकल्प ई सही क्या है साथियों, सही उत्तर है। और बिहार लोक सेवा आयोग ने अपने प्रारंभिक पत्र पत्रिका में साथियों क्या किया है, तो विकल्प डी को सही माना है। वास्तविक में आपका ऑप्शन ई सही हो रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या माना गया है, बिहार लोक सेवा आयोग bpsc के द्वारा इसे डी आंसर सही माना गया है। तो थोड़ा सा इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपका कि एक कल्याणकारी राज्य का आदर्श वर्णित है किसमें, तो क्या है साथियों, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। राज्य के नीति निर्देशक तत्व जब आप पढ़ेंगे, डीपीएसपी पढ़ेंगे साथियों, तो वहाँ पे आप क्या पढ़ेंगे, कल्याण, एक राज्य का क्या क्या कल्याण करना कार्य होगा, इन सभी को चीज़ को आप पढ़ेंगे। राज्य का क्या क्या उत्तरदायी होगा अपने राज्य के नागरिकों के प्रति, अपने राज्य के प्रति, ये सभी आप लोग डीपीएसपी में पढ़ेंगे। ध्यान देंगे साथियों, एक कल्याणकारी राज्य के आदर्श राज्य के नीति निर्देशक तत्व में वर्णित किया गया है और यह आदर्श जिसे किसी राज्य द्वारा नीति निर्माण के लिए एक कानून क्रियान्वयन में ध्यान रखना चाहिए, यह बात है, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। साथियों आगे बात की जाए तो कहता है कि भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है, तो याद रखिएगा इसका सही आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर <clears throat> सी, राज्य के नीति निर्देशक तत्व सिद्धांत में साथियों। ठीक है, थोड़ा सा जान लेते हैं, <clears throat> आज गला थोड़ा सा फंस गया साथियों, तो थोड़ा सा आप लोग कोऑपरेट कीजिएगा। भारत में राज्य के जो नीति निर्देशक सिद्धांत है, इसके अंतर्गत पंचायती राज बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रणाली की व्यवस्था की गई है। और यह साथियों संविधान का अनुच्छेद 40 के तहत राज्यों के लिए ग्राम पंचायत संगठन का प्रावधान करता है। ठीक है, तो आपसे उम्मीद करते हैं कि अब यह चीज़ को आप लोग जान गए होंगे, और जो जान रहे होंगे पहले से तो वह बहुत ही अच्छी बात है। नेक्स्ट है आपका कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस प्रकार मौलिक अधिकार से भिन्न है। तो यहाँ पे याद रखेंगे यह आपका नीति निर्देशक सिद्धांत जो है परिवर्तनीय नहीं है, जबकि मौलिक अधिकार क्या है साथियों, तो परिवर्तनीय है। ठीक है, तो यह दोनों में आपसे अगर डिफरेंसेस पूछा जाए तो इस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे। चलिए बात आगे हम लोग समझ लेते हैं थोड़ा तथ्य पे, तो यहाँ ध्यान दीजिएगा।
राज्य के जो नीति निर्देशक सिद्धांत है साथियों, यह मौलिक अधिकारों से भिन्न इस प्रकार है क्योंकि निदेशक सिद्धांत जो है वह क्या है तो परिवर्तनीय है नहीं है, जबकि मौलिक अधिकार न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय है। साथियों, न्यायालय जब चाहेगी इसमें कुछ परिवर्तन कर सकती है, लेकिन यह डीपीएसपी में परिवर्तन नहीं हो सकता। निदेशक सिद्धांत जो है संविधान के भाग चार में वर्णित है और कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए दिए गए निर्देश हैं, ठीक है। जबकि भाग तीन में वर्णित जो मौलिक अधिकार है साथियों, यह व्यक्तियों के लिए क्या है, व्यक्तियों के राज्य के प्रति दिए गए सुरक्षा की गारंटी है। तो यह आप लोग थोड़ा सा याद रखिएगा, ठीक है। आपका डीपीएसपी में कहता है कि राज्य का उत्तरदायित्व होगा कि वह राज्य के नागरिकों का, राज्य का विकास, राज्य का देखरेख किस प्रकार से करेगा। और वहीं साथियों संविधान के भाग तीन में जो मौलिक अधिकार है यह क्या करता है तो नागरिकों को सुरक्षा की गारंटी देता है, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ों को याद रखिएगा। नेक्स्ट कह रहा है कि मौलिक कर्तव्य को निर्धारित किया गया, कब किया गया है तो मौलिक कर्तव्य जो थे यह क्या था साथियों, तो आपका बयालीसवें संविधान संशोधन में किया गया है, ठीक है। यह हम आपको कल भी बताते हैं कि जो मौलिक कर्तव्य थे यह बाद में दिया गया था, यह हमारे भारतीय संविधान में नहीं थे। हमारे भारतीय संविधान में सिर्फ अधिकार दिए गए थे, ठीक है। कर्तव्य जो था वह बाद में जोड़ा गया था। तो याद रखेंगे मौलिक कर्तव्य बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में शामिल किया गया था। और यह संशोधन कब हुआ था तो 1976 में, याद रखेंगे 1976 में। साथियों इस समय जो भारत की प्रधानमंत्री थी वह कौन थी तो इंदिरा गांधी थी। इन्हीं के समय में यह संशोधन किया गया था और इसके तहत मौलिक कर्तव्य के से संबंधित भाग चार क एवं अनुच्छेद इक्यावन क को शामिल किया गया था। मूलतः साथियों मौलिक कर्तव्य की संख्या <clears throat> दस थी। उसके पश्चात आप छियालीसवें संविधान छियासवें संविधान संशोधन अधिनियम को देखेंगे तो इसमें साथियों ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य को जोड़ दिया गया था, ठीक है। शुरुआत में आपसे पूछा जाए कि मौलिक कर्तव्य कितने थे मूल रूप से तो दस ही थे, ठीक है। बाद में इसे जोड़ दिया गया और यह अब वर्तमान में ग्यारह ही मौलिक कर्तव्य हैं, तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत के दस आचार आदेशों को किस नाम से जाना जाता है, यहाँ ध्यान देंगे, इसका सही आपका हो जाएगा मौलिक कर्तव्य, ठीक है। <clears throat> चलिए नेक्स्ट आगे बात की जाए, कह रहा है निम्नलिखित में से भारत में मौलिक कर्तव्य कौन सा है। साथियों इसका सही आंसर क्या होगा तो ध्यान दीजिएगा, हमारी मिली जुली संस्कृति की समृद्धि विरासत को सुरक्षित करना ही क्या है तो मौलिक कर्तव्य है, ठीक है।
हमारी मिली जुली संस्कृति समृद्धि विरासत को संरक्षित करना व महत्व प्रदान करना ही मौलिक कर्तव्य है और अनुच्छेद इक्यावन क च में शामिल किया गया है इस बात को। नेक्स्ट है कि राष्ट्रपति क्या है साथियों, क्या संसद का हिस्सा नहीं है? संसद का हिस्सा होता है या फिर साथियों संसद का हिस्सा होता है और संसद में बैठता है भी है, क्या इसका हो जाएगा? आगे एक और हम लोग देख लेते हैं, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ संसद में वोट दे सकते हैं, तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो रहा है साथियों, तो याद रखिएगा। थोड़ा सा यहाँ जान लीजिएगा, भारत के जो राष्ट्रपति साथियों वह लोकसभा और राज्यसभा के साथ मिलकर संसद का निर्माण करते हैं, इस बात को आपको पता होगा। इस प्रकार वह क्या करते हैं तो संसद का अभिन्न अंग है, ठीक है, क्या है अभिन्न अंग। जब आप भारतीय संसद को पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको सबसे पहले यही बात, यही शब्द दिखेगा कि, कि भारतीय संसद के जो अभिन्न अंग है वह राष्ट्रपति होते हैं। गौरतलब है कि सरकार की संसदीय व्यवस्था में कार्यपालिका अपनी नीतियों एवं कार्यों के लिए विधायिका के प्रति उत्तरदायी होती है और संसदीय सरकार को कैबिनेट सरकार या फिर उत्तरदायी सरकार या फिर सरकार का वेस्टमिंस्टर मॉडल भी कहा जाता है, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ों को याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत में राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है, तो याद रखिएगा इसका प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा, एकल संक्रमणीय मत प्रणाली द्वारा, अनुपातिक मत प्रणाली या फिर खुला बैलेट के द्वारा। तो साथियों इसका सही आंसर आपका हो जाएगा, यहाँ पे थोड़ा सा समझ लीजिएगा, उसके बाद हम आपको आंसर अपने आप पता चल जाएगा। ध्यान दीजिएगा साथियों, भारत में जो राष्ट्रपति का चुनाव होता है यह सबसे पहले आपका अनुच्छेद पचपन तीन के तहत होता है, ठीक है। राष्ट्रपति का जो निर्वाचन अनुपातिक होता है वह प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार होता है और एकल संक्रमणीय हस्ताक्षर मत के प्रणाली के द्वारा होता है। अतः साथियों आपका विकल्प क्या हो जाएगा, बी सही हो जाएगा और सी दोनों सही हो जाएगा, ठीक है। इस बात को आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपका कि अगर भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विवाद है तो उस विवाद को सौंपा जा सकता है किसे? तो याद रखेंगे उस विवाद को आपका भारत के सर्वोच्च न्यायालय को सौंपा जा सकता है, ठीक है। अगर बात की जाए साथियों कि अगर भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विवाद है तो उस विवाद को कहाँ सौंपा जाएगा, तो सर्वोच्च न्यायालय में सौंपा जाएगा। किस अनुच्छेद के, तो याद रखेंगे इकहत्तर एक के अनुसार, इकहत्तर एक के आधार पर क्या किया जाएगा साथियों, सर्वोच्च न्यायालय को सौंपा जाएगा और सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किया गया विनिश्चय ही अंतिम निश्चय होगा, यह भी बात याद रखेंगे, क्योंकि आप सबको पता होगा कि सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय जो होता है वो अंतिम निर्णय होता है हमारे भारत में, ठीक है। तो इस बात को भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट कह रहा है आपका साथियों कि भारत के जो राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति को उनके पद से हटाया जा सकता है। तो ध्यान दीजिएगा कब हटाया जा सकता है यह भी हम आपको बताएंगे। पहले ध्यान दीजिएगा कि भारत के राष्ट्रपति को संसद के द्वारा हटाया जा सकता है।
कब हटाया जा सकता है, कैसे हटाया जा सकता है, थोड़ा सा यहाँ ध्यान दीजिएगा। साथियों, जो भारत के राष्ट्रपति होंगे इनको अनुच्छेद छप्पन के खंड एक के उप खंड ख के अनुसार, बहुत इंपॉर्टेंट है, इतना आप लोगों को याद रखना होगा, इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा जाएगा कि भारत के राष्ट्रपति को किस अनुच्छेद के आधार पर हटाया जा सकता है, तो याद रखेंगे छप्पन के खंड एक के उपखंड ख के अनुसार हटाया जा सकता है। का क्या कर सकता है साथियों, तो राष्ट्रपति को अनुच्छेद इकसठ में उपबंध अनुच्छेद इकसठ क्या कहता है, तो राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया है साथियों, ठीक है। इसी के आधार पर रीति से संसद द्वारा क्या करते हैं, चलाए गए महाभियोग के माध्यम से पद से हटाया जा सकता है। तो यह चीज़ आपको पता होगा, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि भारत का कार्यपालिका अध्यक्ष कौन है। भारत के जो कार्यपालिका हैं वह आपका क्या होते हैं, तो राष्ट्रपति होते हैं। भारत के जो कार्यपालिका एग्जीक्यूटिव हेड कौन होते हैं, तो आपका कौन होते हैं साथियों, राष्ट्रपति होते हैं। अनुच्छेद तिरपन एक के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है। यह बात आप लोग कई बार देखे होंगे, ठीक है साथियों, कई बार इस चीज़ को आप लोग पढ़े होंगे, जिसका प्रयोग वह इस संविधान के अनुसार स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करते हैं। और इस प्रकार भारतीय साथियों संघ की कार्यपालिका अध्यक्ष कौन हुए, तो आपका राष्ट्रपति सही हो जाएगा आंसर। ध्यान देंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है केंद्र सरकार में उच्चतम नागरिक सेवा अधिकार कौन है, तो याद रखिएगा इसका सही आंसर आपका वित्त सचिव हो जाएंगे, ठीक है। चलिए जान लेते हैं, तो केंद्र सरकार में उच्च नागरिक सेवा अधिकार मंत्री सचिव होते हैं साथियों। मंत्रिमंडल कौन होते हैं, तो सचिव होते हैं, और सिविल सर्विसेज बोर्ड के पदेन अध्यक्ष होते हैं, यह भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे। और यह भारतीय प्रशासनिक सेवा तथा भारत सरकार के नागरिक सेवा के प्रमुख होते हैं, तो यह भी आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। जो हम लोग अभी तैयारी कर रहे हैं आप सभी इस चीज़ को आप लोग याद रखेंगे तो ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। कहता है भारतीय संविधान में केंद्र सरकार की अधिशासित शक्तियों को किसमें निहित किया गया है, याद रखिएगा यह भारत के राष्ट्रपति में किया गया है। अभी हम लोग थोड़ा देर पहले ऊपर वाला स्लाइड में इस चीज़ को देख लिए हैं, तो उम्मीद करते हैं कि आपको आगे बढ़ना ठीक लगेगा। राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है कब, जब क्या लगे साथियों, उसे लगे, उन्हें लगे कि उस पर वर्णित सभी कारणों के आधार पर क्या है, तो याद रखिएगा साथियों इसका सही आंसर आपका डी हो जाएगा। अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार साथियों याद रखिएगा क्या है, तो राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं और वह ऐसा निम्नलिखित आधारों पर कर सकते हैं जिसमें हथियार बंद विद्रोह आधार लगे उनको, ब्रह्मा आक्रमण लगे या फिर साथियों युद्ध का आधार लगे, ऐसे ऐसे मतलब आपको उन्हें लगे कि राज्य में किसी प्रकार का संवैधानिक कार्य नहीं, गैर संवैधानिक किसी का राज्य में कार्य हो रहा है, ठीक है, तब लगा सकते हैं। या फिर उनको लगे कि अपने देश में, अपने राज्य में ब्रह्मा आक्रमण हो सकता है, ठीक है, या फिर हथियारबंद विरोध विद्रोह हो सकता है, सशस्त्र विद्रोह हो सकता है, मतलब ऐसे संकट के समय में उनको लगे कि कुछ संकट हमारे देश पे उत्पन्न होने वाला है, तब वह क्या कर सकते हैं, तो ऐसे वह इमरजेंसी लगा सकते हैं। अभी मणिपुर का आप लोग देख रहे होंगे न्यूज कि मणिपुर में साथियों इमरजेंसी लग गया है क्योंकि वहाँ पे भी संकटग्रस्त स्थिति अभी उत्पन्न है, ठीक है। चलिए, किसकी सलाह पर राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है? क्या वह याद रखेगा, क्या वह मुख्यमंत्री होंगे, लेजिस्लेटिव असेंबली होंगे, लेजिस्लेटिव असेंबली होंगे, या फिर साथियों यहाँ ध्यान ध्यान दीजिएगा गवर्नर होंगे, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश होंगे। तो याद रखेंगे इसका सही आंसर हो जाएगा आपका गवर्नर होंगे, ठीक है। साथियों अगर मान के चलिए आप बिहार राज्य में रह रहे हैं, बिहार राज्य की जो सरकार है वह गैर संवैधानिक कार्य कर रही है, संविधान के अनुरूप अपने कार्य को कर रही है, तब क्या करेगा साथियों, तो गवर्नर जो उस राज्य के गवर्नर होंगे यह क्या करेंगे, तो यह नोटिस देंगे, यह इन्फॉर्मेशन देंगे राष्ट्रपति को कि इस राज्य में गैर कानूनी कार्य किया जा रही है, सरकार जो है वह गैर कानूनी कार्य कर रही है, गैर संवैधानिक कार्य कर रही है, और इस आधार पर क्या करेंगे, राष्ट्रपति जांच पड़ताल करने के बाद अगर सही साबित होता है तो इस समय साथियों क्या करेंगे, वह राष्ट्रपति शासन लगा देंगे, ठीक है, कोई दिक्कत। चलिए बात की जाए आगे, तो कह रहा है कि भारतीय संविधान भारत के राष्ट्रपति को अधिकार नहीं देता है किस चीज़ का, तो याद रखेंगे राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति का जो अधिकार है यह क्या है, तो साथियों याद रखेंगे यह राष्ट्रपति को नहीं है, ठीक है, याद रखिएगा इस बात को। अनुच्छेद एक सौ चौंसठ एक के अनुसार राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति अधिकार किसे है, तो यह राज्यपाल की है, क्योंकि आप सबको पता होगा कि राज्य का जो प्रमुख होता है यह राज्यपाल होते हैं और देश के प्रमुख राष्ट्रपति होते हैं, इस बात को आप लोग याद रखिएगा। चलिए बात की जाए आगे, तो भारत के जो राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार नहीं प्राप्त है कि वह क्या करे, तो याद रखिएगा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटा सकता है, ठीक है, यह अधिकार नहीं है। याद रखेंगे अनुच्छेद 124 के खंड 4 के अनुसार उच्चतम न्यायालय के किसी न्यायाधीश को उसके पद से तब तक नहीं हटाया जा सकता जब तक क्या हो, जब तक साबित यह ना हो जाए कि वह कदाचार असमर्थ के आधार पर ऐसे हटाया जा सकता है। इसके लिए साथियों संसद के प्रत्येक सदन द्वारा अपनी कुल सदस्य संख्या में बहुमत द्वारा क्या कर सकते हैं साथियों, बहुमत के द्वारा उपस्थित और मत के देने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई बहुमत का समर्थन चाहिए, ठीक है, तभी आप क्या कर सकते हैं, तो किसी उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटा सकते हैं। राष्ट्रपति के सक्षम समक्ष उसी सत्र में रखे जाने पर राष्ट्रपति ने उसे हटाने का आदेश नहीं दे सकते हैं, यह भी बात आप लोग याद रखेंगे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपका कि स्वतंत्र भारत में के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? साथियों इसका सही आंसर आपका क्या होगा? स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे वह कहाँ से थे? तो याद रखिएगा यह बिहार से थे, ठीक है। बिहार ने ही सबसे पहला भारत का राष्ट्रपति दिया था साथियों, याद रखेंगे या इस बात को, ठीक है। और वह कौन थे? तो आप सबको पता होगा वह राजेंद्र प्रसाद थे, इस बात को आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। चलिए और साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सा कथन असत्य है? तो याद रखेंगे इसमें आपका सी उपराष्ट्रपति पर का चुनाव भारत का राष्ट्रपति करता है, इसका सही कथन नहीं है साथियों, याद रखिएगा। जान लेते हैं थोड़ा सा उपराष्ट्रपति के बारे में, वैसे इंपॉर्टेंट ज़्यादा नहीं रहता है, उपराष्ट्रपति से ज़्यादा इंपॉर्टेंट राष्ट्रपति होते हैं, याद रखेंगे। संविधान के अनुच्छेद छियासठ के अनुसार उपराष्ट्रपति का निर्वाचन सदन के क्या होता है साथियों, संसद के दोनों सदनों द्वारा या सदस्यों द्वारा अनुपातित प्रतिनिधि पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत प्रणाली के द्वारा होता है। तो यह एकल संक्रमणीय मत प्रणाली याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। राज्यसभा का सभापति कौन है साथियों? तो याद रखेंगे राज्यसभा का सभापति जो होते हैं वह आपका कौन होते हैं? तो उपराष्ट्रपति ही होते हैं, इस बात को आप लोग याद रखेंगे। भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौंसठ तथा साथियों नवासी के अनुसार उपराष्ट्रपति राज्यसभा का क्या होते हैं? तो पदेन सभापति होते हैं। भारत का प्रधानमंत्री मुख्य हैं कौन? तो याद रखेंगे साथियों वह केंद्रीय सरकार का है, ठीक है, याद रखिएगा इस बात को। अनुच्छेद चौहत्तर एक के अनुसार साथियों राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद की नियुक्ति होती है और इसका प्रधान कौन होते हैं? तो प्रधानमंत्री होते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। हमारा संविधान मंत्री पर साथियों मंत्रिमंडलीय प्रणाली है, मंत्रिमंडलीय प्रणाली को मान्यता देता है और इस प्रकार याद रखेंगे कि आपका क्या होगा, तो इस प्रकार से आप याद रखेंगे कि आपका प्रधानमंत्री केंद्रीय सरकार का प्रमुख होंगे। यह लोकसभा में बहुमत वाले नेता होते हैं जिन्हें प्रधानमंत्री चुना जाता है और अनुच्छेद 78 के अनुसार साथियों यह होते हैं प्रधानमंत्री का कर्तव्य के लिए मंत्रिपरिषद के सभी निश्चित से राष्ट्रपति की सूची और जानकारी राष्ट्रपति से क्या करते हैं, मांगे लेते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात की जाए तो कह रहा है संघीय मंत्री परिषद के मंत्री उत्तरदायी होते हैं, तो याद रखेंगे इसका सही आंसर आपका हो जाएगा केवल लोकसभा के प्रति, ठीक है, याद रखिएगा। अनुच्छेद पचहत्तर दो के अनुसार क्या है, तो संघीय मंत्री परिषद जो होते हैं यह मंत्री राष्ट्रपति के पर, प्रसाद प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं, ठीक है। और अनुच्छेद पचहत्तर तीन के अनुसार साथियों मंत्री परिषद जो है यह सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति क्या होते हैं, तो उत्तरदायी होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मंत्री परिषद उत्तरदायी होती है, तो अभी जस्ट हम बता दिए साथियों यह किसके प्रति होती है, तो यह आपका हो जाएगा साथियों, याद रखिएगा क्या हो जाएगा, तो यह साथियों आपका इसका राष्ट्रपति के प्रति होते हैं, क्या प्रधानमंत्री के प्रति होते हैं, संसद के प्रति, या फिर अध्यक्ष स्पीकर के प्रति। साथियों मंत्रिपरिषद जो उत्तरदायी होते हैं यह होते हैं आपका राष्ट्रपति के प्रति, ठीक है। तो लेकिन थोड़ा सा इस चीज़ को आप लोग देख लीजिएगा, मुझे लग रहा है कि राष्ट्रपति के प्रति होते हैं, ठीक है, या फिर संसद के प्रति होते होंगे साथियों, यह भी आप लोग यहाँ पे थोड़ा सा हम डाउट हैं तो डाउट में हम सही आपको नहीं कह सकते हैं साथियों, तो थोड़ा सा आप लोग यहाँ पे देख लीजिएगा, ठीक है। डाउट जहाँ पे रहे वहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूज जहाँ पे रहे वहाँ पे एक्यूरेट नहीं कहना चाहिए, यही इसी में विद्वानी होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन किया जाए तो कह रहा है साथियों, भारतीय राजनीति व्यवस्था में कार्यपालिका के अधीन रहकर कार्य करती है कौन? तो याद रखेंगे विधायिका जो कार्य करती है इसके अधीन रहकर कार्य करती है, ठीक है। अब बात की जाए, यहाँ पे ध्यान देंगे, देखिए भारत में संघात्मक शासन प्रणाली अपनाई गई है, आप सबको पता होगा। और साथियों भारतीय राजनीति व्यवस्था में कार्यपालिका विधायिका के अधीन रहकर कार्य करती है, यह भी बात पता होगा, क्योंकि राजनीतिक जो है यह राजनीतिक कार्यपालिका कार्यपालिका का गठन विधायिका के सदस्यों द्वारा ही किया जाता है और कार्यपालिका जो है यह मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से विधायिका लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा साथियों आप लोग को आंसर शायद यहाँ पे इसका आंसर भी आपको मिल गया होगा, ध्यान देंगे साथियों, यहाँ पे आपको इसका आंसर मिल गया होगा कि मंत्रिपरिषद जो है उत्तरदायी किसके होती है, तो इसका सही आंसर आपका संसद हो जाएगा, ठीक है। आप लोग अब इसका आंसर सही कर लेंगे, इसका आंसर आपको वहाँ पे भी मिल गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपको साथियों कि सरकार की संसदीय व्यवस्था के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन क्या है, कर्तव्य सही है? तो याद रखेंगे उपयुक्त में से यहाँ पे क्या हो रहा है, कोई नहीं, या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक। अब हम लोग जान लेते हैं तो तथ्यों को, तो शायद आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। साथियों शासन प्रणाली की सामान्यतः दो पद्धतियां होती है, एक संसदीय और एक अध्यक्षीय, ठीक है। शासन प्रणाली की अगर आपसे बात की जाए तो दो पद्धतियां हैं, एक संसदीय प्रणाली, एक अध्यक्षीय प्रणाली। साथियों भारत में ग्रेट ब्रिटेन के अनुसार रहते हुए संसदीय शासन व्यवस्था को अपनाया गया था। संसदीय शासन व्यवस्था में व्यवस्थापिका के सदस्य ही कार्यपालिका का क्या करते हैं तो गठन करते हैं तथा कार्यपालिका व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी होती है। याद रखेंगे संघात्मक शासन व्यवस्था में कार्यपालिका विधायिका द्वारा क्या करती है तो नियंत्रित होती है। याद रखेंगे इस बात को, बहुत इंपॉर्टेंट है। और राष्ट्रपति न्यायपालिका के प्रति क्या होती है साथियों तो जवाबदेही होती है।
ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आप सभी को इसका आंसर मिल गया होगा। चलिए बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत का जो प्रधानमंत्री किसके प्रति जवाबदेह होते हैं, तो याद रखिएगा यह लोकसभा के प्रति जवाबदेह होते हैं, क्योंकि लोकसभा में उनके सारे मंत्री परिषद होते हैं। इस प्रकार से साथियों वह क्या होते हैं, अपने मंत्रियों के जवाबदेही होते हैं प्रधानमंत्री जी। ठीक है, याद रखेंगे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 75(3 के अनुसार मंत्री परिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। चूँकि प्रधानमंत्री मंत्री परिषद के प्रमुख होते हैं और वे सभी लोकसभा के प्रति क्या होते हैं, तो उत्तरदायी होते हैं। ध्यान देंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का एक ही बार प्रयोग हुआ है और वह है आपका अनुच्छेद 352। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है साथियों, याद रखिएगा। मंत्रिमंडल जो शब्द है वह मात्र संविधान में एक बार क्या हुआ है, इसका उल्लेख किया गया है, एक बार इसका जिक्र किया गया है, वह भी आपका अनुच्छेद 52 में किया गया है। ठीक है, तो इस बात को आप लोग याद रखेंगे। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और साथियों यही, यह भी आप लोग याद रखिएगा कि इसी अनुच्छेद के अनुसार क्या होता है, तो साथियों राष्ट्रपति आपातकाल की उद्घोषणा कर सकते हैं और जब मंत्रिमंडल उसे लिखित रूप से क्या करे, संसूचित करे तो। ठीक है, तो यह बात आप लोग याद रखिएगा। चलिए बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की आपका, तो कह रहा है भारत सरकार को कानूनी विषय पर कौन परामर्श देता है। भारत सरकार को साथियों कानूनी रूप में जो पर, उनको सलाह देने वाला होता है वह अटार्नी जनरल होते हैं। और साथियों यह भी याद रखिएगा कि इन्हें भारत सरकार का कहीं ना कहीं एक वकील कहा जाता है, यह बात आप लोग याद रखेंगे। ठीक है, आप पढ़ेंगे काग, ठीक है, तो याद रखेंगे साथियों यह आपको उस समय पढ़ने को मिलेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है साथियों। आप सभी के पास अगर एम लक्ष्मीकांत होगा तो आप लोग एक बार पढ़ लीजिएगा। ध्यान दीजिएगा, संविधान के अनुच्छेद 76 के अनुसार भारत सरकार को कानूनी मामलों में परामर्श देने हेतु साथियों राष्ट्रपति क्या करते हैं, तो अटार्नी जनरल महान्यायवादी का नियुक्ति करते हैं। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए के योग्य रहने वाले जो व्यक्ति होते हैं साथियों, इन्हें अटार्नी जनरल नियुक्त किया जाता है, याद रखेंगे। और यह भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी है या फिर साथियों भारत सरकार का लॉयर होते हैं, यह भी आप लोग याद रखेंगे। राष्ट्रपति के प्रत्यार्पण के बाद यह पद अपना धारण करते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से चीज़ को याद रखेगा। उम्मीद करते हैं कि आप सबको चीज़ बहुत ही बेहतर ढंग से समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत का महान्यायवादी किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है। साथियों अभी हम लोग जस्ट देखें, यह भारत के प्रधान राष्ट्रपति के द्वारा किए जाते हैं। ठीक है साथियों, कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? राज्य सरकार की बात की जा रही है तो याद रखिएगा यहाँ पर राज्य सरकार की बात की जा रही है, ठीक है, तो गलती मत कीजिएगा आप लोग। राज्य सरकार को जो होता है साथियों, यह कौन होते हैं? तो एडवोकेट जनरल। अगर केंद्र सरकार की बात की जाए तो महान्यायवादी और राज्य सरकार की बात की जाए तो एडवोकेट जनरल, ठीक है। यह दोनों क्या होते हैं साथियों? तो यह भारत सरकार केंद्र सरकार के क्या होंगे? आपका वकील होंगे, ठीक है, सलाहकार होंगे कानूनी रूप से। लेकिन साथियों यह केंद्र, यह क्या होंगे? तो यह राज्य सरकार के वकील होंगे, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ को याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। चीज़ वही है, बस इस चीज़ को याद रखिएगा। इंपॉर्टेंट यहाँ पे यह है कि अनुच्छेद 165 के तहत क्या होता है, तो इनकी नियुक्ति राज्यपाल करते हैं, ठीक है। ऊपर हम आपको बता दिए कि अटार्नी जनरल का जो नियुक्ति होता है साथियों, इसके यह किस अनुच्छेद के अंतर्गत होता है और कौन करते हैं। और यहाँ पे आपको बता दिए साथियों कि महाधिवक्ता का जो जनरल, जो साथियों एडवोकेट जनरल का जो नियुक्ति होता है, यह किस अनुच्छेद के अंतर्गत होता है और कौन करते हैं। तो इन दोनों में थोड़ा सा अक्सर गलती कर बैठते हैं सब लोग, इसलिए इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका कह रहा है साथियों कि आज़ादी के बाद भा, बाद भाषा के आधार पर भारत के राज्यों का जो पुनर्गठन हुआ वह वर्ष था कौन? तो याद रखिएगा वह आपका हो जाएगा साथियों 1956। 1956 में क्या होता है साथियों, तो एक भाषा के आधार पर एक आयोग एक भी बनाया जाता है, इस बात को भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। इसी समय एक आयोग का गठन होता है, यह बात भी आप लोग याद रखेंगे, तो यहाँ ध्यान दीजिएगा साथियों। यहाँ पे याद रखिएगा कि आज़ादी के बाद भारत में साथियों राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 पारित किया गया, जिसमें भाषा के आधार पर क्या किया गया है, तो राज्यों का पुनर् पुनर्गठन किया गया साथियों, ठीक है। और आपको कमेंट में बताना यह है कि सबसे पहले राज्य कौन था जो भाषा के आधार पर उसका गठन हुआ था, यह आप कमेंट में हमें बताइएगा, ठीक है साथियों। तो आज के लिए हम यहाँ पे अपने वाणी को विराम देते हैं। कैसा लगा क्लास आप लोग ज़रूर बताएगा। अगर समझ में आया होगा तो रिक्वेस्ट करते हैं साथियों आप लोग से कि समझ में आया होगा तो इसे शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। समझ में ना आया हो तो प्लीज़ साथियों कमेंट करें। लेकिन एक बात याद रखिएगा, बार बार बोलते हैं, लेक्चर को आप लोग पूरा ज़रूर देखा करें, आप सबसे रिक्वेस्ट है। और साथियों इसका आपको पीडीएफ Telegram channel पे मिल जाएगा, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर कर रहें साथियों। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।